आपको पता ही है आजकल यहाँ बरसात का मोसम है और पेड लगाना बहुत अच्छी बात है आज हमारा जो मंदिर है नागराजा का मंदिर आजम्मु आपकर पेड लगाने जा रहे है हमने का जरब पुन्डे का काम किया जा या बैसाब यह वे लेके या अवर पेड़ इसपे और यह पेड़ जो है मूर पंकी का है पवित्र पेड़ माना जाता है तो यह हम सब्बल लेके नवीन कुमार जी और यह कुछ हतियार लेके आज हम मंदिर सामने मंदिर है और भगवान जी की सेवा में आज हम कुछ पेड़ लगाने जा रहे हैं चलिए यहां देखो पैर फिसल रहे है क्योंकि बारिस के कारण मिट्टी दल दल हो चुका है और इसका क्या नाम बताया था तुने कटोरी का यह कटोरी का पौदा है इस पर अच्छे खासे फूल आ रहे हैं अच्छा और यह आज कल हर जगे इस ही का पेड़ पौदा दिखाई दे रहा है पेड़ तो नहीं बोल सकते है खरे जाड़ी है कि अभी हमारा ही अफसा सफाई अभ्यान चल रहा है इसकते कोड़ा निकल रहा है यहां से अंदर से अभी मिट्टी बहुत है अंदर शर्मदान मंदिर के लिए नमीन थपलियाल जी करते वे और इधर रमेश कुकृती भाई साब पेड़ लगा रहे है यहां पे कि अपे पोधा लगेगा व्यू अब देख सकते हैं कितना सुन्दर नजा रहा है यहां चारो तरफ कोह रहा है और यहां गायें चर रही हैं यहां गायें पूण के लिए यहां पूण को रहा है यहां जो नागराजा प्रभूग इस गए एक पेड़ यहांपर पोधा लगाएंगे यहांपर पेड़ लगाना थबला बन्दर के आस पास यहां पर जगे की कमी है यहां पर ठीक नेक छोटा सा पोदा लगाएंगे और एक जगे हम तयार कर चुके हैं यहां पर पोदा यहां पर अलड़ी तयार कर दिया है अगर मोल दो लें यहां अगर न न बहुत इस अगर लोगोरात जाए हो अगर जाए हो कि अगर आप है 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 यह जो यह तो लग चुका है यह पर वैसे गुलाब का पेड़ भी लगा रहा रहा बाई-साब ने लेकिन यह काफी पुराना है यह वो नहीं रहा है कि छोटे चोटे पोदे भी लगा रहे हैं है यह को अब तो नहीं वना चना आप अब अब दूंगे पर दिक करती चिए को यह ताल से भूंगें को सब भी नहीं कुछ निए वह गया शुनंदर भाई फ़गया अब जाओ लगाओ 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 अब दूसरा पोदा भी लगा दिया हमने अभी हम और भी प्लानिंग कर रहे हैं अभी दो चार पेड और लेके आएंगे हम दो पोदे हमने लगा दिये इसको भी फिराल चार दिवारी कर रहे हैं ताकि यह सुरक्षित रहें यह हम यह ओलडी यह भी लग गया है और इसको भी फिलाल इट से चार दिवारी कर दिया है ताकि यह भी सेफ रहे शुरक्षित रहे चली दो पोदे तो हम लगा चुके हैं अभी जिगा यहां पर बहुत है बर्सात का मौसम ही और इस टाइम पेड़ भी अच्छे हो सकते हैं तो प्लान करते हैं कुछ पेड़ पोदे वह कांस के तो मिल जाना न डाला अचा ब्लोक मा मिल दाला ब्लोक मा देखे इस चोटा सा देखो यह इतना सा काम इनोंने कर रखा है बीच में पथर ठोसे वें हल्का सा सीमेंट और इसकी अनुमानित लागत देखे एक लाग रुपे और यह अठारा उनीस में बना है और मंडरेगा के अंतरगत बना है यह एक लाग का यह हल्का सच काम है यह चोटा साब मेरे हिसाब से तो यह 25-30 हजार उपे काम नहीं है सरकार को ऐसे लूट दें यहां पर और वह भी यह उपर से टूट रहा है कच्छे पत्थर है यहां हलका हलका उन्होंने सिमेंट लगा रखा कोने कोने पे और यह उपर से टूट रहा है और यहां से कुछ दिन अगर दो तिन बारिस और हो जाएंगी यह नीचे सड़क पे आ जाए गए